हर हर महादेव साथियों, Life Keeper में आपका स्वागत है। भगवान भोलेनाथ सब पर अपनी छत्रछाया बनाए रखे। दोस्तों, आज Life Keeper इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों तक भगवान shivji द्वारा माता parvati से एक अनोखी बात वाली कहानी का जिक्र करेंगे। यह एक धार्मिक और ज्ञानवर्धक कहानी है, कृपया इसको सुनकर अपने जीवन में उतारें और उसका अनुसरण अच्छे रूप और लोक कल्याण में करें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो कृपया वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और साथ साथ मैं बेल आइकन को भी दबाएं ताकि चैनल पर जब भी नया वीडियो आए तो सर्वप्रथम आपको मिले। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, एक बार माता parvati ने भगवान शिव से कहा कि प्रभु, मैंने पृथ्वी पर देखा है कि जो व्यक्ति पहले से ही अपने प्रारब्ध से दुखी है, आप उसे और ज्यादा दुख प्रदान करते हैं और जो सुख में है उसे आप दुख नहीं देते हैं। तो दोस्तों, भगवान शिव parvati मां की इस बात पर थोड़ा मुस्कराने लगे। इस पर parvati जी बोली, प्रभु आप मुस्करा क्यों रहे हो? तो साथियों, mahadev बोले कि parvati, इस बात को समझने के लिए तो तुम्हें मेरे साथ पृथ्वी पर चलना पड़ेगा। फिर मित्रों, भगवान शिव और माता parvati दोनों ने इंसानी रूप में पति पत्नी का रूप लिया और एक गांव के पास डेरा जमाया। शाम के समय भगवान शिव ने माता parvati से कहा कि हम मनुष्य रूप में यहाँ आए हैं, इसलिए यहाँ के नियमों का पालन करते हुए हमें यहाँ भोजन करना होगा। इसलिए मैं भोजन की सामग्री की व्यवस्था करता हूँ, तब तक तुम भोजन बनाने की व्यवस्था करो। भगवान शिव के जाते ही माता parvati रसोई में चूल्हे को बनाने के लिए बाहर से ईंटें लेने गईं और गांव में कुछ जर्जर हो चुके मकानों से ईंटें लाकर चूल्हा तैयार कर दिया। दोस्तों, चूल्हा तैयार होते ही भगवान वहां पर बिना कुछ लाए ही प्रकट हो गए। माता parvati ने उनसे कहा, प्रभु आप तो कुछ लेकर नहीं आए, भोजन कैसे बनेगा? भगवान शिव बोले, parvati अब तुम्हें इसकी जरूरत नहीं पड़ेगी। मां parvati बोली, क्यों प्रभु, ये आप क्या बोल रहे हैं? दोस्तों, भगवान शिव ने माता parvati से पूछा कि तुम चूल्हा बनाने के लिए इन ईंटों को कहां से लेकर आई? तो माता parvati ने कहा, प्रभु इस गांव में बहुत से ऐसे घर भी हैं जिनका रखरखाव सही ढंग से नहीं हो रहा है, उनकी जर्जर हो चुकी दीवारों से मैं ईंटें निकाल कर ले आई।
shivji ने फिर कहा, जो घर पहले से खराब थे तुमने उन्हें और खराब कर दिया। parvati, तुम ईंटें उन सही घरों की दीवार से भी तो ला सकती थीं। साथियों, माता parvati बोली, प्रभु, उन घरों में रहने वाले लोगों ने उनका रखरखाव बहुत सही तरीके से किया है और वो घर सुंदर भी लग रहे हैं। ऐसे में उनकी सुंदरता को बिगाड़ना उचित नहीं होता। भगवान शिव बोले, parvati, यही तुम्हारे द्वारा पूछे गए प्रश्न का उत्तर है। जिन लोगों ने अपने घर का रखरखाव अच्छी तरह से किया है, यानी सही कर्मों से अपने जीवन को सुंदर बना रखा है, उन लोगों को दुख कैसे हो सकता है? मनुष्य के जीवन में जो भी सुखी है वो अपने कर्मों के द्वारा सुखी है और जो दुखी है वो अपने कर्मों के द्वारा दुखी है। इसलिए हर एक मनुष्य को अपने जीवन में ऐसे कर्म करने चाहिए कि जिससे इतनी मजबूत व खूबसूरत इमारत खड़ी हो कि कभी भी कोई भी उसकी एक ईंट भी निकालने न पाए। प्रिय मित्रों, यह काम जरा भी मुश्किल नहीं है, केवल सकारात्मक सोच और निस्वार्थ भावना की आवश्यकता है। इसलिए जीवन में हमेशा सही रास्ते का ही चयन करें और उसी पर चलें, फिर आपका सब मंगल ही मंगल होगा। तो दोस्तों, उम्मीद है कि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो कृपया वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाएं। धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो।